हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे एक पर्टिकुलर टाइप के Fungal Infection के बारे में। वो हमारे बालों या स्काल्प से रिलेटेड है, जिसको हम बोलते हैं tinea capitis. तो दोस्तों, tinea capitis के क्या-क्या लक्षण होते हैं, जिन लक्षणों के माध्यम से हम tinea capitis को पहचान पाते हैं, क्या कारण होता है हमारी बालों में या हमारी स्काल्प के अंदर फंगस डेवलप होने के, साथ में हम बात करेंगे कि इसको परमानेंटली होम्योपैथिक मेडिसिन से कैसे ठीक किया जा सकता है, कौन-कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन किस पावर में किस डोजेज में इस्तेमाल करने से ये परमानेंटली ठीक हो सकता है। अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो किस तरीके से परामर्श ले सकते हैं, इन्हीं तमाम जानकारियों के साथ मैं हूं dr ramdeo lamoria, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट जो कि अपनी प्रैक्टिस 17 ईयर से जोधपुर राजस्थान में कर रहा हूँ और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल paras homeopathy में। दोस्तों, हमारे बालों के अंदर या हमारे स्काल्प के अंदर कई बार फंगस डेवलप होने लग जाती है, जिसको हम बोलते हैं tinea capitis. Tinea capitis छोटे बच्चों में ज़्यादातर देखा जाता है क्योंकि उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम होती है, लेकिन काफ़ी बड़े लोगों के अंदर भी ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा संख्या में देखा जाता है। तो अब हम बात करते हैं कि इस Fungal Infection को हम कैसे पहचान पाएंगे या इससे मिलती जुलती और स्काल्प के अंदर होने वाली क्या-क्या कंडीशंस है जिससे हम इसको डिफ्रेंशिएट कर पाएँ या अलग कर पाएँ। चलिए बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले आप स्काल्प जब देखते हैं तो आपकी स्काल्प या बालों के अंदर एक राउंड पैचेज या एक से ज़्यादा भी राउंड पैचेज होते हैं, वो धीरे धीरे बढ़ते हुए नजर आते हैं। उन राउंड पैचेज के अंदर आपको मार्जिन्स के ऊपर हल्के हल्के पानी के से दाने दाने से नजर आते हैं या कई बार रेड दाने भी नजर आते हैं। इसके साथ में कई बार पस्चुल, जो पस बनी हुई से दाने भी नज़र आपको देखने में लगते हैं। इस एरिए के अंदर आपको हल्की हल्की पपड़ी भी नज़र आ सकती है। ये अगर जो पैचेज होते हैं ग्रोथ करते हैं या साइज में बढ़ते हैं, इनके अंदर कई बार बाल जो होते हैं हमारे स्काल्प के वो रूखे होकर धीरे धीरे गिरने लग जाते हैं। जब बाल उस पार्ट से गिर जाते हैं तो हल्के से ब्लैक डॉट भी कई बार नज़र आते हैं या कई बार बिल्कुल शाइनी, बिल्कुल चमकदार सरफेस नज़र आती है। इन पैचेज के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा इचिंग हो सकती है। अगर आप खुजली करते हैं या इचिंग करते हैं तो उसके अंदर रेड होके उस पार्ट के अंदर बिल्कुल टेंडर हो जाता है, उस पार्ट को टच करने से भी हमारे को दर्द महसूस होने लग जाता है। वो अगर पैचेज बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने लग जाते हैं, एक दूसरे से क्रॉस करते हुए पैचेज बढ़ने लग जाते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा के अंदर अगर आपके बालों में फंगस डेवलप होने लग जाती है तो कई बार कुछ कंडीशन में देखा जाता है कि आपके जो आसपास के लिम्फ ग्लैंड्स होते हैं या ग्रंथियां होती हैं उनके अंदर भी सूजन आ जाती है। उस सूजन के साथ कई बार बुखार भी हल्का देखा जाता है। ये कंडीशन जब बहुत ज़्यादा वर्स होती है या बिगड़ जाती है तब जाके ऐसी कंडीशंस बनती है। अब चलिए बात करते हैं कि दोस्तों ये जो Fungal Infection होता है क्या कारण होता है। नॉर्मली जो स्किन के जो इन्फेक्शन Fungal Infection होते हैं जिनको हम डर्मेटोफाइट्स बोलते हैं, लेकिन ये Fungal Infection बहुत जल्दी फैलता है। पर्सन टू पर्सन कॉन्टेक्ट में आने से या जो भी ऑब्जेक्ट या जो भी वस्तु हम यूज़ करते हैं कॉमनली उनके द्वारा ज़्यादा फैलता है। कई बार हम कोम्स या जो कंघे होते हैं उनको इस्तेमाल करते हैं एक दूसरे का, तो भी आपको फैल सकता है। किसी का टॉवल अगर आप यूज़ करते हैं या कॉमनली कोई पिल्लो यूज़ करते हैं उसकी वजह से, या बेडशीट यूज़ करते हैं उसके कारण भी ये Fungal Infection एक दूसरे में फैल जाता है।
ये fungal infection कई बार ग्रोथ करके आपके बालों के अंदर मल्टीपल पैचेज, बहुत सारे हल्के हल्के धब्बे धब्बे से आपके अंदर नज़र आने लग जाते हैं बालों के अंदर। वो कई बार छोटे भी हो सकते हैं या बड़ी साइज़ के अंदर भी हो सकते हैं। तो ये हमारे लिए बड़ी समस्या होने लग जाती है कि वहाँ के बाल झड़ने लग जाते हैं, बार बार आपको खुजली आती है, वहाँ पर अलग अलग तरीके की स्केल्स बनती हैं, पपड़ियाँ उतरती हैं। तो हम क्या करते हैं कि एंटी डेंड्रफ या एंटी fungal शैम्पू का इस्तेमाल करने लग जाते हैं। ये लंबे समय तक करने के बावजूद या बहुत सारी steroid, anti fungal orally medicine लेने के बावजूद भी ये fungal infection कई बार ठीक नहीं हो पाता है। तो आज हम बात करेंगे कि इस fungal infection को होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा बहुत ही ईजीली ठीक किया जाता है। बात करेंगे उन मेडिसिन की या उन होम्योपैथिक दवाओं की जो आपकी इस fungal infection को परमानेंटली ठीक करने में आपकी मदद कर सकती है। चलिए बात करते हैं कि इन होम्योपैथिक मेडिसिन को आप किस तरीके से या किस सिम्टम्स के बेस पर ले सकते हैं। दोस्तों, ये fungal infection बहुत ज़्यादा जिद्दी टाइप का fungal infection होता है, आसानी से नहीं जाता है। तो आपको इस fungal infection में पेशेंस रखने की आवश्यकता होती है। आपका जो भी ट्रीटिंग डॉक्टर है उसके साथ आपको कोऑपरेट करने की आवश्यकता होती है। उस ट्रीटमेंट को आप परमानेंटली अगर रिमूव करना चाहते हैं तो कंटिन्यू लंबे समय तक जरूरी लेना होता है। हो सकता है दो तीन महीने, चार माह, पाँच या छः महीने भी कई बार लग जाते हैं। अब बात करते हैं कि कुछ पर्टिकुलर टाइप के fungal infection है, उनमें कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन को यूज किया जा सकता है। सबसे पहली टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों क्रायोसेरोबिनम। क्रायोसेरोबिनम के अंदर जो पैचेज बनते हैं राउंड कलर के, जिसको हम रिंगवॉर्म भी बोलते हैं, उसके अंदर वेजिकुलर पानी के से दाने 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 जैसे उसके मार्जिन के ऊपर नजर आते हैं। साथ में इसमें जो स्मेल आती है बहुत ही फाउल स्मेल आती है, आपके स्काल्प के अंदर बदबू सी आने लग जाती है, बहुत ज़्यादा खुजली आती है, आपके जो पैचेज हैं वह ड्राई नज़र आते हैं। ऐसी कंडीशन में क्रायोसेरोबिनम का यूज किया जा सकता है। इसकी थर्टी पावर पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकेंड टॉप लीडिंग मेडिसिन में आती है दोस्तों टेल्यूरियम। टेल्यूरियम के अंदर जो राउंड पैचेज बनते हैं वो पैचेज बहुत ज़्यादा बनते हैं और एक दूसरे को क्रॉस करते हुए पैचेज नज़र आते हैं। यानी जो सर्कल्स होते हैं या जो राउंड शेप की जो पैचेज होते हैं वो एक दूसरे से क्रॉस करते हुए नज़र आते हैं। इसके अंदर भी स्काल्प ड्राई होता है, बदबूदार जो है स्काल्प के अंदर बदबू आने लग जाती है, बहुत ज़्यादा खुजली आती है, उस स्काल्प काफ़ी ज़्यादा ड्राई नज़र आती है। तो उन कंडीशंस में टेल्यूरियम का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। इसकी भी थर्टी पावर को पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार इस्तेमाल किया जा सकता है। अब थर्ड जो नंबर की मेडिसिन है वो दोस्तों ग्रेफाइटिस। ग्रेफाइटिस जब जैसे जैसे इस fungal infection की स्टेज बढ़ती जाती है तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर कई बार स्टिकी डिस्चार्ज देखने को मिलता है। यानी ग्रेफाइटिस के जो पेशेंट होते हैं उनके अंदर डिस्चार्ज सा होता है, उस डिस्चार्ज की वजह से आसपास के जो बाल होते हैं वो चिपकने लग जाते हैं और वहाँ की जो स्किन होती है या वो स्काल्प होती है वो ज़्यादा ड्राई और क्रैक नज़र आती है, उनमें चीरे चीरे से पड़ने लग जाते हैं। तो उस कंडीशन में ग्रेफाइटिस का यूज़ किया जा सकता है। ग्रेफाइटिस थर्टी पावर को पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार लिया जा सकता है।
नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों मिजेरियम। मिजेरियम स्काल्प के अंदर होने वाले fungal infection के बहुत अच्छी मेडिसिन हैं, लेकिन ये condition step by step depend करता है। यानी ग्रेफाइटिस के बाद में अगर आपके इन्फेक्शन बढ़ता जाता है, उसमें बहुत ज़्यादा खुजली आती है या कई बार जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है उसकी वजह से कई बार मोटी मोटी परत सी बन के उसके नीचे पस का कलेक्शन होने लग जाता है, तब हम मिजेरियम को यूज़ कर सकते हैं। या बहुत ज़्यादा सीवियर इचिंग होती है, बदबू वहाँ पे इस पार्ट में आने लग जाती है, तब मिजेरियम का यूज़ बहुत अच्छा लाभदायक होता है। तो इसकी थर्टी पावर को पाँच पाँच बूंद आप तीन दिन में तीन बार ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों सीपिया। सीपिया के अंदर खास पर्टिकुलर जो सिम्टम होता है, इसके स्काल्प के अंदर जो पैचेज होते हैं बिल्कुल राउंड शेप के होते हैं और मल्टीपल स्पॉट्स होते हैं, एक दूसरे को यानी क्रॉस नहीं करते हैं। जिस तरीके से टेलुरियम करते हैं वो पैचेज एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते हैं और इसके अंदर खटकी यानी सोर सोर स्मेल आती है, खट्टी बदबू आती है आपके स्काल्प से, उस कंडीशन के अंदर सीपिया को यूज किया जा सकता है। अब दोस्तों बात करते हैं एक खास पर्टिकुलर मेडिसिन की जिसका नाम है डलकामारा। यानी कि ज़्यादातर जो स्काल्प या बालों की जो fungal infection होता है उसको नमी के कारण डेवलप होते हैं। कहीं पे भी fungus इन्फेक्शन डेवलप होगा जहाँ पर नमी ज़्यादा होगी तो आपके बाल अगर बार बार गीले रहते हैं और उस बालों के अंदर आपको fungus डेवलप होती है, बार बार ये fungus आपको डेवलप हो रही है, तो आप डलकामारा का इस्तेमाल कर सकते हैं। डलकामारा थर्टी पावर को पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा भी fungal infection के लिए या पर्टिकुलर tinea capitis के लिए बहुत सारी मेडिसिन होती हैं, वो अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स यूज की जाती हैं। जो भी आपको मेडिसिन बताई है अकॉर्डिंग टू सिम्टम्स अगर आप एक सिंगल मेडिसिन को यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो आप अपने सिम्टम्स के बेस पे इन मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं या अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श लेके भी इन होम्योपैथिक मेडिसिन का यूज़ किया जा सकता है। अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपके आपको ये हमारी जानकारी अच्छी लगती हो तो इसको वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। नई जानकारी और नई वीडियो के साथ मिलते हैं। धन्यवाद दोस्तों।